कि वो जेल में ही इंतकाल कर चुके थे उसके बाद उनको जो है डाक्टर के पास ले जाए गया तो डाक्टर ना को मित बुशित थे गरीबों के लिए वो मसिया थे कई भाजपा के भी बहुत से लोग है जो अंदर से बहुत दूख है फुलके नहीं बोल सकते है कि व्हुतार अंसारी का जब से निधन हुआ है कुछ लोग खुशिया मना रहे हैं तो कुछ लोग गम में डूबे हुए हैं कुछ लोग उन्हें मस्या कह दिया तो कुछ लोग जो उन्हें गुंडा और माफिया कह रहे हैं हमारे साथ वरिष्ट निता है अतहर जमार लारी साहब बहुत लगाव रहा भी होगा इनका भी उनसे और अभी साहद मिल के भी आया होंगे बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल का भी स्वागत है और आपके दर्शकों का भी स्वागत है जैसे एक सब्द में मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि मुक्तार अंसारी माफिया या मसीह देखिए गरीबों के लिए वो मसीह थे और मुक्तार अंसारी ने जतना लोगों की मदद होनी चाहिए उतनी गरीबों की मदद करना शादी कराना पढ़ाना लिखाना दवाई दिलवाना इराज कराना वो हर काम करते थे थे और साबित इस बात से होता है कि वो मसीह थे कि जब उनका इंतकाल हुआ है तो उनके जनाजे में लाखों लोग शामिल हुए हैं और कितने लोग तो शामिल इस दर से नहीं हुए कि कहीं हमको मिटी देने का मौका मिलेगा की नहीं परशासन हमको जाने देगा की नहीं देगा इसलिए नहीं गए और उसके बाद देखिए लगतार उनके आवास पे आज मैं गया था एक हुजूम है भीड है तो वही हुजूम ये जाहिर कर रही है और तमाम गरीब तबके के लोग हर हिंदू मुसल्मान सीख हिसाई हर मजभब के मानने वारे लोग जाए वो दलित हो पिछड़ा हो अगड़ा हो हर तबके के लोग आज आशू बहा रहे हैं उनके दर्वाजे पे जा करके उनके गबर पे जा करके फूल चड़ा रहे हैं मुसल्माशा फातिःप पूर रहे हैं मगफरत की दूआ कर रहे हैं तो यह दर्शाता है कि वो गरीबों के मसिया था जा yhtी गरीबों की मदद गरा रहते हैं कुछ लोगों के लिए जो काते हैं कि वो गुन्डा थे तो भाई वो जो गुंडा और सामन्त वादी थे वो जब गरीबों को सताते थे किसी के खेट पर कब्जा कर लेते थे किसी की गाए बैस उठा ले जाते थे तो उसका मुकाबला भी करते थे और छोगाने का काम भी करते थे गरीबों को इनसाफ दिलाने का काम करते थे तो ऐसे लोग तो कुछ भी कह सकते हैं लेकिन गरीब मजलूम लोगों से पूझेगा आम जनता से पूझेगा तो सीधे सा एक सा शब्द कहेगी कि वो हम लोगों के लिए मसीया थे और जहां तक वो इंतकाल कर गए हमें मालूम है कि पंजाब से जब से वो आये थे तब से लगातार वो अपनी जान को खत्रा बता रहे थे और बादा जेल में भी थे तो उन्होंने अपने को खत्रा बताया और हाल में कुछ दिन पहले भी उन्होंने कहा कि जो है हमारे जान को खत्रा है जिस तरीके से लोग जेलों में मार दिये जा रहे थे और तरह तरह की जेल ले जाते समय हास्पीटर ले जाते समय तमाम हत्याएं हो रही थी और उनके खिलाब भी उनके दुश्मन पड़े हुए थे वो सामने से तो मार नहीं पसके लेकिन जो आज उनका परिवार ये कह रहा है कि उनको सलो कोईजन दी गई और उन्होंने भी बार बार कहा और उनके वकील ने कोट में भी ये लिखित दिया कि इनको जहर दिया जा सकता इनको मारा जा सकता उसमें सुप्रिम कोट ने भी कहा था कि इनकी जो है हिफाज़त की जाए इनके security मुहया कराई जाए और इसके बावजूद भी उनका खाना जो है चेक करके दिया जा था था और खाना चेक करने वाले भी बिमार पड़ गए थे कुछ दिन पहले hospitalized थे एक एक माईना तक वो हास्पीटल में रहे और जो सस्पेंट हुए डिप्टी जेलर से लेकर और तमाम लोग वो इसलिए सस्पेंट किये गए कहीं ये रास खोल न दें इसलिए उनको सस्पेंट कर दिया गया तो कहीं न कहीं तो जो परिवार उनका कह र हम लोगो ने टीवी चैनलों पर देखा कि जिस तरीके से पेट फूला हुआ है जिस तरीके से उनकी हालत खराब हुई रातो रात उनको हास्पीटल लाया गया पूरे हिंदुस्तान में एक वावेला मच गया तमाम मीडिया में वो च्छा गये अब उसको दबाने के लिए तुरंत उनको जो है फिट घोसित करके जो है कोई उनकी सही तरीके से जांच नहीं हुई जो बीमारी थी पेट फूला हुआ था पेशाब नहीं हो रहा था तमाम जो हट वगरे की जो जांच होनी चाहिए वो न करके एक्सरे कराके और यह कह दिया गया कि साब एक गिदम फ सरकार पैसा बहन नहीं कर सकती है तो हमें दे दिया जाब मेदानताम या कहीं भी ऐलाज करा लेने कि सरकार में यह भी नहीं किया तो इससे तो साफ जाहिर हो रहा है कि कहीं कहीं कोई शडंत्र हुआ है और उनके साथ जो है इस तरीके की घटना घटित हुई है बारहाल है तो जो कहेगी तो लोग तो मानेंगे वही बात लेकिन अगर हर्ट अटेक भी हुआ तो के हुआ इसकी वज़ा क्या है कि उनको प्रापर ट्रीटमेंट मिला थोड़े देर के बाद 12 घंटे के बाद उनके हाला तेदम सीरियस हो जाती है और हमें तो पूरा शक है कि वह ज जेल में ही दम तोड़ चुके थे यह तो एक बात है कि हास्पीटल ले जाए गया और हमारे उनके भाई अफजाद साहब से तो लुकात रहे हैं और उन्होंने कौमी एक्तादर जो पार्टी बनाई थी तो उसका में पतादिकारी भी था और 2012 में उनकी पार्टी से मिलता है तो हमें भी पता चला तो हमको तो यह लग राता की साथ जाने नहीं दिया जाएगा मिटी में किसी को आ information नहीं की जाएगी लेकिन यह अफोर्स तो बहुत है लेकिन हुजूम भी बहुत है भीड भी बहुत है और परशासना रोक नहीं पाएगा और एक फोन आया हमारे साथी का कि हम लोग तो आये हुए है लारी साभ आप आ सकते हैं कोई ऐसी बात नहीं है तो फिर मैं साज आड़ मुझे घर से निकला हूँ मैं और निकल कर मैं गया उनकी मईयत में उस वकत मिट्टी नहीं दी जा रही थी रोग दिया गया था लेकिन हम पहुंचे हैं तो पुलिस ने हमको देख करके पूरी बेरिकेट्री को घेरे वे तरसी लगा कि बादे हुदे किसी को अंदर कपरस्तार में जाने नहीं दे रहे थे लेकिन पुलिस के लोगों को अधिकारियों को क्या समझ में आजा कि हमको जो है अंदर जाने दिये तो मैं अंदर चला गया और दो एक बनारस गणार लोग भी तो जो हमारे पीछे-पीछे हो गये हम अंदर चले गए तो अब जो है गेट पर जो है उनके भतीजे जो है मनु अनसारी जो दिये और मैं में दे करके पिर सीधे वहाँ से अपने घर चला जाए अश्यर क्या आपको लगता है कि अब जो चुनाव है उनको टिकट भी मिला है उनके भाए जो अब जालन सारी है उनको गाजीपूर से टिकट दिया है समाजवादी पार्टी ने और तमाम जो उनके बारे में बोला है और कहा है कि भाई उनके परिवार को जो शक है और जो मांग कर रहे हैं उसको पूरा किया जाना चाहिए उसकी जाच की जानी चाहिए कराई जानी चाहिए और सुप्रीम कोट के हमारा भी मांग है कि सुप्रीम कोट के किसी वर्तमान जज्ज के द्वा को ले करके है कि जेल में जिस तर्कें से उनको जहर को दिया गया और तमाम वह बैंट के भाजपा में बहुरूशाने कि भाजपा के बहुत पके नहेंको उक्ता ले उभूय। तो तो दर्शाही रहा है, आज ही मैं गया था, आफजाल साहिब से मिलने के लिए, तो हमने देखा, उनके फाटक पर कितनी भीड थी, फिर हम खबरस्तान गया हमारे साथ, तमाम हिंदू समाज के लोग थे, मौरिया समाज के, पटेल समाज के, यादू समाज के लोग थे, वो कतार भी है, उनके दर्वाजे पर फाटक पर पूरे पुरे पुलिस का फोस का पहरा भी है, उसके बावजूद भी तमाम भीड, तमाम औरतों को भी मैंने देखा, तमाम हमने अपने हिंदू भाईयों को भी देखा, कि तमाम लोग आ रहे थे, आँसू बाहरे थे, रो रहे ना, वो तो हमेशा लोगों के दिलों में राज करेंगे, आज हम उनको नहीं देख पाएंगे, जनता उनको नहीं देख पाएगी, सही है, उनका इंतकाल हो गया, इंतकाल मतलब कि एक जगह से दूसरी जगह वो मुन्तकिल हो गया, अब इस दुनिया में ना हो करके, दूसर अब जाल अनसारी लड़ रहे हैं चुना तो क्या आपको लग रहा है कुछ परक पड़ेगा जीत जाएंगे यार जाएंगे जीत जाएंगे क्या अर यह तनी संपेथी है गाज़िपूर का इतियास रहा है कि दूसरी बार दुबारा कोई सांसत नहीं बना है हाँ तो बनने जा रहा है ना अब तो जीत गया जा इतनी संपेथी है लोगों की रिकार्ट तूट जाएगा लोग का रहे हैं भाजपा के लोग का रहे हैं कि साहब जो हुआ वो घलत हुआ यह नहीं होना चाहिए था और वो भी यह लोग घबरा रहे हैं कि अब किसको लड़ है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुडने के लिए हमारे साथ जो है वरिष्ट नेता समाजवादी पारटी के अतहर जमार लारी साहब थे और तमाम अपनी बातों को रखे हैं बेवाकी से आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट के माद्यम से जरूर बताएगा और इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा सेर जरूर की जियेगा धन्यवाद